दुर्ग मोहन नगर वाड में आवारा मवेशियों ने वाडवासियों को परिशान कर रखा है वाडवासियों की शिकायत पर वाड पारशत ने दुर्ग निगम को कई बार मवेशी पकड़ने भी सूचित किया जिस पर कोई कारवाई नहीं होने से नाराज पारशत अजितवै ने खुद ही संभाल लिया कव केचर के बहान को दुर्ग शहर में इन दिनों शहर के कई वाड़ों में आवारा मवीशियों आवारा कुत्तों के आतंक से वाट के लोग का भी परिशान देखे जा रहे हैं वाट 13 मोहन नगर पश्ची में भी कई शिकायतें पार्शत तक पहु ना देख बुधवार को खुद नगर निगम कायले पहुँचकर संबंदित अधिकारियों को फोन लगाया और अपनी नाराजगी जताई साथ ही मवेशियों को पकड़ने कारवाई करने की बात कही आदमी निए तो बताओ मैं बेश्चा करूंगा आदमी बाई हो रही कि नहीं आदबी की बेश्चा मेरे को पताओ को दो दो ने आधिए लिकार तो गुपता जी में को बता दो आप कितने दर में यार घर में घूत रहें हैं वेशी लोग टेकतर में बैठाओ जब तक निवेजो तुरेद मैं यहीं बैठाओ बेजो ना बोल दी हो मतलब यह ताइम है क्या आपके आपको का चार बज़के पटीस नेट में खाना काते हैं कि इस जाए यह मैनेजमेंट आपका पुकता जी जा बोल रहा है अब कि इस देखाएंगे इस बिद्स ना इस यह तक आएंगे तक रहा है तक रहा है तरह तक रहा है तक रहा है तुट्रे गर के अंदर बूज जा रहे है अरे छोड़े जोड़े बच्चे हैं कल किसी बच्चे में लात लग गया खुन दिया किसी बच्चे को मेरे वाट के बच्चे तो हताहत हो जाएंगे नहीं है इनका क्या जाएगा जिस तरह से भाजपा पाशत अजित वैद वाट की समस्या को सुलजाने काफी परिशान नजर आ रहे थे वहीं वो खुद अगर कोई करमचारी उपलब्द नहीं होने की सिद्धी में खुद ही काव केचर वाहन को चलाकर वाट के लोगों के सहयोग से मवेशी पकड़ने की बात कहीं बता दें दुर्गनागर निगम अब अपने कार प्रणाली के चलते इतना सुस्त हो चुका है कि अवाट पारशत का वाट के जनता की समस्या का हल करने के लिए खुद काम कर करने पर उतरना पड़ रहा है बरहाल इन सब के बाद निगम की करमचारी मौके पर पहुंचे और काव केचर वाहन लेकर आवारा मवेश्यों को पकड़ने वाट के लिए रवाना किया मैं मेरे वाड में लगबग लगबग सेक्ड़ों के कॉंटिटी में जानवार आकर के बैठे हुए हैं और ना जाने कहां के जानवर हैं आउटर एरिया है घास भूस खाने के लिए आते होंगे मैं उन मवेश्यों को उठाने के लिए कमिशनर जी को महापार जी को उनके रखी हुए एक जमना दी दिए उनके घर का कम से कम आदा क्यूंटल चाओल खा गया है यह आलम है जानवारों का इतना आतंग बज़ गया है शड़कों में गाड़ी खड़ी रहती वो तोड़ देते मेरी कार पूरी तोड़े हुए और मैं अकेले ही नहीं मेरा पूरा जाएगा वो घर के अंदर घुझ जा रहा है आज मैं मतलब इतना प्रस्टेट हो गया हूं अगर यह लोग नहीं देंगे तो मैं अपने वाड के पूरे लोगों को पकड़ूंगा और इस टेक्टर में भर कर जानवार लेकर क्या हूंगा और नगर निगम के मूंए ना इन तक जानवर को चार साल से मैं जानवर को लिए नरस फो जाएगा यही चल रहा है तेक्टर खराब है अभी दुर्गेश गुपचा जी ने क्या बोला टेक्टर खराब है अभी दो मिनिट पहले मैं उनको सक्ती से बोला हूं तो बोल रहें दस मिनिट में आ रहें और यह दस मिनिट उनका वेट कर रहों में टेक्टर बैटे बैटे वो नहीं आएंगे दस मिनिट के आदा गंट रात बर बैटूंगा मैं अगर वो नहीं आएंगे ना आज तो मैं खुद ले कर जाओंगा टेक्टर एस ये निउस के लिए दुर्गसे नसीम फारुकी की रिपोर्ट